हैं तो मैं Cookies को जो है आपको तोड़कर दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं कितने बढ़िया जो है Cookies हमारे बने हुए हैं। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो आज मैं आप सबके लिए रेसिपी लेकर आया हूँ walnut cookies की, जो कि मैं आपको बिना कोई ज़्यादा ताम झाम के बनाना सिखाऊंगा, एकदम सिंपल तरीके से और बिना ज़्यादा मेहनत के। तो hello and welcome to my YouTube channel Rajesh bakery cafe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं आज के हमारे walnut cookies एकदम परफेक्ट स्टाइल में। तो हमें अपने Biscuit बनाने के लिए सबसे पहले जो जो हमें इंग्रेडिएंट्स लेने हैं वो सारे वेट करके रख लेने हैं। जैसे कि मैंने butter ले लिया है, इधर maida ले लिया है और ये रिफाइंड oil लिया है और इसमें मैंने milk powder और custard powder लिया है और इधर मैंने दूध लिया है और ये मैंने suger पाउडर ली है और इधर मैंने दालचीनी का पाउडर ले लिया है। तो अब हम अपना Biscuit बनाते हैं, इसको हम साइड में करते हैं और दूसरा एक बोल लेते हैं। तो इस बॉल में हमें सबसे पहले डालना होगा दूध। दूध आपको इसमें डालना है 30 ग्राम, 30 ग्राम आपको इसमें milk डाल देना है और इसके साथ में ही आपको इसमें डाल देना है 10 ग्राम रिफाइंड oil और उसके बाद इसी में आपको डालना है 40 ग्राम butter और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से जो है इसमें मिक्स करेंगे। Butter आपका बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो मिक्स होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। नॉर्मल टेम्परेचर पर होना चाहिए। तो मैं butter को जो है चम्मच से मिक्स कर लेता हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा टाइट था। तो जब थोड़ा सा टाइट होगा आपका butter तो जो है इस बीटर से जो है मिक्स नहीं होगा, क्योंकि बीटर में ही वो फंस जाता है सारा का सारा बैटर। तो इसलिए पहले आपको चम्मच से इस तरीके से butter को जो है सॉफ्ट कर लेना है। तो मैंने अपने butter को जो है सॉफ्ट कर लिया है और butter को सॉफ्ट करने के बाद आपको इसमें डाल देना है sugar powder. Sugar powder आपको इसमें डालना है 50 ग्राम और उसके बाद इसके साथ में इसमें आपको डाल देना है 10 ग्राम milk powder और 10 ग्राम custard powder और फिर हम इसे अच्छे से जो है मिक्स करेंगे। इसको आपको अच्छे से मिक्स करना है, जो कि हमने इसमें butter डाल रखा है वो butter जो है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाना चाहिए, मतलब बारीकी तरीके से मेल्ट हो जाना चाहिए अच्छे से। और इसमें जो भी चीज़ आपको लेनी है, चाहे milk लेना है वो भी आपको जो है रूम टेम्परेचर पर लेना है। और मैंने आपको बताया नहीं, आपको इसमें butter जो लेना है वो अनसॉल्टेड वाला लेना है। तो अच्छी तरीके से आपको फेंट लेना है, लगभग एक मिनट तक आप बीट करोगे इसे और जो है आपका बैटर जो है रेडी हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे one by two teaspoon cinnamon powder, यानी कि दालचीनी पाउडर आपको वन बाई टू टी स्पून डाल देना है इसमें। और उसके बाद हमें इसमें डालना है one by fourth teaspoon baking powder.
baking powder डालने के बाद आपको इसमें डाल देना है 100 ग्राम maida. उसके बाद हम इसे जो है मिक्स कर लेंगे। हाथों से ही मिक्स कर लेता हूँ मैं इसे, क्योंकि अगर इसे मिक्स करेंगे तो हैंड बीटर में ही जो है हमारा सारा का सारा जो है बैटर लग जाएगा। तो हाथ से आपको जो है इसे अच्छे से मिक्स करके इसका डो रेडी कर लेना है। ओवर मिक्स भी आपको नहीं करना है, क्योंकि जब आ, अगर आप इसे ओवर मिक्स कर दोगे तो आपका बैटर जो है एकदम मतलब कि सॉफ्ट हो जाएगा, क्योंकि butter का तो आपको पता ही है, अगर हम ज़्यादा इसे मिक्स करेंगे तो butter हमारा जो है मेल्ट हो जाएगा। डो को जो है मिक्स करते वक्त अगर आपको लगे कि आपका डो जो है ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा जो है maida ऊपर से ऐड कर लेना है, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि क्या होता है, जो हमारा maida होता है, कोई कोई maida होता है जो पानी ज़्यादा मतलब कि सोखता है, कोई कोई maida होता है जो पानी कम उठाता है, तो उसके हिसाब से आप जो है बाद में इसमें थोड़ा सा maida ऐड कर सकते हो। तो हमारा जो डो है वो रेडी हो चुका है और हमारे डो की आप जो है कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। इस तरह की कंसिस्टेंसी जो है आपके डो की हो जानी चाहिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने डो के जो है Cookies जो है हम पीसेस में कट कर लेंगे। तो आपको जो है एक बराबर के पीसेस करने हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, वेट स्केल का इस्तेमाल करके जो है हर पीस को जो है वेट करके बनाऊंगा। तो मैं अपने सारे पीस जो है वेट करके बनाऊंगा। तो एक पीस मैं रखने वाला हूँ यहाँ पर जो है 20 ग्राम का मैं एक पीस रखूँगा biscuit का जो है। इस तरीके से आपको जो है गोल करके पीस जो है बनाकर रेडी करके रख लेने हैं सारे के सारे। तो हमने जो Cookies हैं वो सारे के सारे जो है वेट करके रख लिए हैं और मैंने मेरे यहाँ पर जो Cookies बने हैं वो सारे के सारे मतलब कि 12 Cookies बने हैं और ये सारे के सारे जो है 20 ग्राम के वेट करके मैंने बनाए हैं। तो अब मैं इसे जो है ओवन की ट्रे में रख लेता हूँ। तो हमें जो है पीस biscuit के जो है सारे के सारे ट्रे में रख लेता हूँ। तो हमने अपने सारे के सारे Cookies जो है ट्रे में लगा लिए हैं। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारे पास नूडल वाला जो टीस्पून होता है उससे आप जो है इसमें डिज़ाइन बना सकते हो, बट मेरे पास नूडल वाला टीस्पून नहीं है तो मैं जो है इस केबल का इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि हमें तो डिज़ाइन ही बनाने हैं biscuit में। तो इस तरीके से हमें जो है डिज़ाइन बना लेना है Cookies में। तो ये देखिए मैंने अपने सारे biscuit में जो है डिज़ाइन बना लिए हैं। तो अब मैं इसे बेक होने के लिए डाल देता हूँ, क्योंकि मैंने अपने ओवन को पहले ही 170 डिग्री पर 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया है। तो मैं इसे डाल देता हूँ फटाफट बेक होने के लिए। तो हम इसे डाल देंगे फटाफट।
तो आपको इसे बेक करना है 170 डिग्री पर। राडे आपको हमेशा दोनों ऑन करके रखना है और मैं इसमें टाइम 15 मिनट लगा दिया हूँ। और अगर इसमें ज़्यादा टाइम लगता है तो मैं आपको बता दूँगा और अगर कम टाइम लगता है तो भी आपको बता दूँगा। बट मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, आप अगर कोई भी Biscuit ओवन में जो है बेक कर रहे हो तो आपको कभी भी जो है टाइम देखकर बेक नहीं करना है। आपको जो है अपने Biscuit का कलर देखकर उसे बेक करना है, क्योंकि क्या होता है कभी कभी आप जो मैं टाइम बता देता हूँ उस टाइम के हिसाब से आप Biscuit निकालते हो और क्या होता है कि आपके Biscuit काले हो जाते हैं, सड़ जाते हैं। तो इसलिए आपको कभी भी टाइम मैटर नहीं करता है कि इतने टाइम में जो है आपका Biscuit बेक होगा। आपको Biscuit का कलर देखकर Biscuit को निकाल लेना है। तो हमारे Cookies बेक हो चुके हैं और हमारे Cookies को बेक होने में समय लग गया है 25 मिनट, यानी कि 25 मिनट मैंने इसे बेक किया है। तो मैं इन्हें बाहर निकाल लेता हूँ। तो हमारे Cookies जो है ठंडे भी हो चुके हैं, तो मैं Cookies को जो है आपको तोड़कर दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं कितने बढ़िया जो है Cookies हमारे बने हुए हैं। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और बहुत ही खस्ता और कुरकुरे Biscuit हैं हमारे। और आप देख सकते हैं ये एकदम बढ़िया जो है बेक हो चुके हैं। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये। मैंने आपको एकदम आसान तरीके से बनाना सिखाया है। आज मैंने जो आपको रेसिपी सिखाई है, तो अगर आप उसे एक बार ट्राई करते हो तो तब आपको अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट करना। और अगर अच्छी लगे रेसिपी तो दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर करना। धन्यवाद।